ओके, तो आज मैं रिपेयर करने लगा हूँ corsair का H hundred I version two. इसके साथ मसला ये है कि ये दिखने में तो बिल्कुल ब्रांड न्यू जैसा है, मगर इसका pump किसी काम का नहीं है, pump dead है टोटली। तो देखते हैं कि क्या मसला है इसके अंदर। आ, यहाँ पे इसके चार स्क्रूज लगे हुए हैं। आ, इसको निकालते हैं। इसके अंदर ये बहुत ही बेतुका सा फोम घुसा हुआ है। हम्म, ये कुछ स्क्रूज खोलते हैं यहाँ पे भी। ये इसकी एलईडी लाइट प्लेट है जो corsair लोगो जो है लिट करती है। यहाँ पे भी इसका स्क्रू लगा हुआ है। हम्म, सारे सर्किट टोटल यहीं पर है। ये सर्किट देखने में तो बिल्कुल ठीक लग रहा है और मुझे नहीं लगता कि इस सर्किट में कोई इशू आएगा। मेन इशू मोटर का है क्योंकि मोटर dead है। बाकी एलईडी लाइट जल रही है, टोटल रिस्पॉन्ड कर रहा है आई लिंक जो है, मगर मोटर रोटेट नहीं कर रही। तो जैसा कि मैं सोच रहा था, मेरा शक सही निकला कि इसके अंदर ये जो मोटर से जो दोनों तारें कनेक्ट हो रही थी सर्किट से, वो दोनों ब्रेक हुई हुई हैं। एक तार यहाँ पे और एक यहाँ पे, पॉजिटिव और नेगेटिव तारें दोनों ब्रेक हुई हुई हैं। कॉइल की तारें, जो मोटर की जो कॉइल होती है उसकी दोनों तारें यहाँ से टूटी हुई हैं, इस पॉइंट से और इस पॉइंट से। तो अब मुझे करना यह है कि ये मोटर के अंदर से तारें ढूंढ के मुझे इसमें दोबारा जो है सोल्ड करनी है। मसला ये है कि ये तारें बहुत छोटी हैं, ये रिवाइंड नहीं होंगी। तो मैं क्या करता हूँ, इसका एक राउंड अनवाइंड करता हूँ ताकि तारें थोड़ी लंबी हो जाएं और मैं सर्किट में इसको कर लूँ। आ, मैंने बहुत कोशिश की मगर नहीं हो सका। तो मैंने क्या किया, एक तार मैंने कट कर दी, तो थोड़ी सी मुझे उस तार को एक्सेस हो गई, मगर फिर भी लेंथ इतनी नहीं थी। तो फिर मैंने क्या किया, ये दो तारें इसके साथ सोल्ड कर दी मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद। मगर इस चीज़ का ध्यान रखा कि किसी शॉर्ट ना हो, जो कि इंसुलेटेड हैं फिज़िकली, तो ये शॉर्ट सर्किट नहीं करेंगी। इन तारों का दूसरा सर मैं यहाँ पे जोड़ दूँगा। तो मैंने इस कूलर को वापस सोल्ड करके इसको बंद किया और इसको टेस्ट किया मैंने, तो इसका pump अब वापस सही तरीके से काम कर रहा है। तो अब मैं इसको वापस अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर दूँगा। Thanks for watching, see you next time, bye bye.